आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों तो हमारे पास जो क्वेश्चन है हमसे क्या पूछा गया है कि अपवर्तनांक और प्रकाश की चाल में क्या संबंध होता है, ठीक है? इस चीज़ को हम यहाँ पे बहुत अच्छे से समझेंगे, ठीक है? अपवर्तनांक और प्रकाश की चाल में संबंध यहाँ पे हमें देखना है तो चलिए इसका उत्तर यहाँ पे हम लोग जो है देखते हैं, ठीक है? तो हम आपको डायरेक्टली एक सूत्र जो है लिख के दिखाते हैं। N बराबर क्या होता है? C बटे वी होता है, ठीक है? C बटे वी, ठीक है? अब यहाँ पे ये चीज़ लिखी क्या है, इसको अभी हम समझेंगे बहुत ध्यान से, ठीक है? यहाँ पे n क्या होता है? N हमारा होता है क्या? किसी माध्यम का अपवर्तनांक। क्या होता है? किसी माध्यम का अपवर्तनांक इसको कह सकते हो, ठीक है? कहीं कहीं पे इसको म्यू भी लिखते हैं, किसी माध्यम का ये अपवर्तनांक है। क्या है? अपवर्तनांक है, ठीक। C क्या है? C है हमारा निर्वात में प्रकाश की चाल। क्या है? निर्वात में प्रकाश की चाल, ठीक। और v क्या है? V जिस माध्यम का ये अपवर्तनांक लिखा है ना, उसी माध्यम में, उस माध्यम में प्रकाश की चाल, ठीक है, उस माध्यम में प्रकाश की चाल, ठीक। तो यहाँ पे अपवर्तनांक क्या होता है? किसी माध्यम का अपवर्तनांक क्या होता है? निर्वात में प्रकाश की चाल और उस माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात को कहते हैं, ठीक है। यानी कि हमसे पूछा गया था अपवर्तनांक और प्रकाश की चाल में क्या संबंध होता है, तो अपवर्तनांक बराबर क्या होता है? निर्वात में प्रकाश की चाल बटे उस माध्यम में प्रकाश की चाल जिसका ये अपवर्तनांक लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो है थोड़ा सा हम जो है ये ये तो हमारा जितना क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर यहाँ पे हो गया, ठीक है। आप यहाँ पे जो इसको हिंदी में भी लिख सकते हैं क्या, किसी माध्यम का अपवर्तनांक बराबर क्या, निर्वात में प्रकाश की चाल बटे उस माध्यम में प्रकाश की चाल। तो यहाँ पे ये चीज हमने यहाँ पे लिख के आपको दिखा दी है। अब यहाँ पे हम आपको एक चीज और बता दें, क्या बता दें कि अब यहाँ पे देखिए सी का मान निश्चित होता है। सी क्या है यहाँ पे? नियतांक है। सी क्या है? नियतांक है, जिसकी वैल्यू क्या होती है, जिसका मान होता है तीन गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम डायरेक्टली देख रहे हैं कि n क्या है, n और v में संबंध क्या है, n व्युत्क्रमानुपाती है v के, ठीक है। ये भी एक संबंध निकल के यहाँ से आ रहा है, इसको भी आप थोड़ा समझ सकते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि n क्या है, n किसी माध्यम का अपवर्तनांक है, v क्या है, उस माध्यम में प्रकाश की चाल, और दोनों आपस में व्युत्क्रमानुपाती हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर n क्या हैगा, ज्यादा होगा तो v क्या होगा? कम होगा। और अगर n कम होगा तो v क्या होगा? ज़्यादा होगा। इसका मतलब क्या हुआ? ये एक महत्वपूर्ण जो है क्या निष्कर्ष यहाँ पे निकला है, ठीक? कि यहाँ से हम कह सकते हैं क्या कि अगर किसी माध्यम का अपवर्तनांक क्या है, ज़्यादा है, यानी उस माध्यम में जो प्रकाश की चाल हो जाएगी वो कम हो जाएगी, और अगर किसी माध्यम का अपवर्तनांक क्या कम है तो उस माध्यम में प्रकाश की चाल अधिकतम हो जाएगी, ठीक है, मतलब अधिक हो जाएगी। कभी कभी क्वेश्चन ऐसे आता है कि आपको तीन चार माध्यमों के अपवर्तनांक दे दिए जाएँगे, आपको पूछा जाएगा क्या कि इनमें से किस माध्यम में प्रकाश की चाल अधिकतम होगी, या पूछ सकता है कि किस माध्यम में प्रकाश की चाल न्यूनतम होगी। तो आप यहाँ पे जो उस माध्यम में जो है अपवर्तनांकों की तुलना करके बता सकते हैं कि किस माध्यम में प्रकाश की चाल अधिकतम होगी और किस माध्यम में न्यूनतम होगी। मतलब जिस माध्यम में प्रकाश, जिस माध्यम का जो अपवर्तनांक है वो अधिक होगा उस माध्यम में प्रकाश की चाल क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और जिस माध्यम में, जिस माध्यम का अपवर्तनांक कम होगा उस माध्यम में प्रकाश की चाल अधिक हो जाएगी, ठीक है। तो हमसे क्या था इस क्वेश्चन में, यही तो पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा क्या अपवर्तनांक और प्रकाश की चाल में क्या संबंध होता है, ये हमने यहाँ पे समझा है, ठीक है। ठीक है, थैंक यू.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।